बात नांदेड़ दक्षिण विधानसभा मतदार संघ की करेंगे, जहां वैसे तो 20 उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं, लेकिन जमीनी सतह पर असल लड़ाई चार उम्मीदवारों के दरमियान होती दिखाई दे रही है। प्रचार के पहले हफ्ते में इन चारों उम्मीदवारों ने मतदार संघ के शहरी भागों के अलावा ग्रामीण इलाकों में भी अपना दमखम दिखाया। इस मतदार संघ में असल लड़ाई महाविकास अघाड़ी कांग्रेस के उम्मीदवार मोहन हम्बर्डे, महायुति शिंदे सेना के आनंद तिड़के पाटिल, वंचित अघाड़ी के फारूक अहमद और दूसरी मर्तबा आखिरी वक्त में अपक्ष उम्मीदवार के तौर पर मैदान में उतरे दिलीप कंदकुर्ते के दरमियान सीधी होती दिखाई दे रही है। नांदेड़ दक्षिण विधानसभा मतदार संघ में प्रचार के पहले हफ्ते में ये चार उम्मीदवार छाए रहे। शहरी भागों के अलावा ग्रामीण इलाकों में भी इन चारों की प्रचार मुहिम जोरों पर रही। महाविकास अघाड़ी कांग्रेस के मोहन हम्बर्डे दिन के वक्त में ग्रामीण इलाकों में और रात में शहरी भागों में प्रचार सभाओं को संबोधित कर रहे हैं। पिछले हफ्ते इनके प्रचार के लिए प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले ने भी जाहिर सभा को संबोधित किया। दूसरी तरफ शिंदे सेना के आनंद तिड़के पाटिल का प्रचार भी जोरों पर है। इनके प्रचार के लिए फिल्म स्टार गोविंदा ने रैली की, जिसमें बड़ी संख्या में लोग जमा हुए थे। इस मतदार संघ से दूसरी मर्तबा चुनाव लड़ रहे वंचित अघाड़ी के उम्मीदवार फारूक अहमद की प्रचार मुहिम भी जोरों पर है। शहरी इलाकों के अलावा देहातों में भी फारूक अहमद का प्रचार जारी है। इनकी प्रचार मुहिम में प्रदेश की नेता डॉक्टर अंजलि अंबेडकर ने हिस्सा लिया, जिसके बाद प्रचार मुहिम को तेजी मिली। पिछले दिनों मनियार गली में हुई सभा में फारूक अहमद को जनता का अभूतपूर्व प्रतिसाद मिला। इस मतदार संघ में दूसरी मर्तबा अपक्ष उम्मीदवार के तौर पर आखिरी वक्त में चुनाव में उतरने वाले दिलीप कनकुर्ते ने भी अपना प्रचार की मुहिम तेज कर दी। दिलीप कनकुर्ते की ग्रुप मीटिंग और शहरी व ग्रामीण इलाकों में इनकी रैलियां जारी है। प्रचार के पहले हफ्ते में दक्षिण विधानसभा मतदार संघ में ये चार उम्मीदवार छाए रहे और जनता की माने तो दक्षिण विधानसभा मतदार संघ में इन चारों के दरमियान ही असल लड़ाई होगी।